Hello everyone, this is Ram Bishnoi and you are watching GeographyGuru. आज के इस एपिसोड में, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके एग्जाम्स की, बात करेंगे हम आपके Exam Strategy की, बात करेंगे हम आपकी स्मार्ट स्किल्स की और बात करेंगे आपके एग्जाम प्रेजेंटेशन की, यानी कि आपको आंसर्स कैसे लिखने हैं, क्या करना है, क्या नहीं करना, डूज की बात करेंगे, डोंट्स की बात करेंगे। आमतौर पे आप देखते होंगे कि जब, अ, स्कूल में एग्जाम्स होते हैं, आपके प्री बोर्ड्स होते हैं या फिर आप नाइन्थ क्लास में जो आपके साथी हैं, तो क्लास में काफ़ी अच्छा खासा कंपटीशन रहता है, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स होते हैं जिनके मार्क्स आसपास होते हैं और जब बोर्ड के रिजल्ट्स आते हैं तो उसमें वो गैप काफ़ी ज़्यादा दिख जाता है। कई बार ऐसा भी होता है कि जो टीचर्स हैं वो भी शॉक्ड रह जाते हैं कि अच्छा ये बच्चे तो बिल्कुल पास-पास थे, एक का स्कोर इतना कम कैसे रह गया, दूसरे का स्कोर इतना ज़्यादा कैसे रह गया, एक के 96 आ रहे हैं, दूसरे से, दूसरे के 77 आ रहे हैं, डिफरेंस कहाँ रह गया? वो डिफरेंस रह जाता है कि आप एग्ज़ाम डे के दिन जा कर के अपने आंसर्स को कैसे प्रेजेंट करते हो, कौन सी मिस्टेक्स है जो वहाँ पर आप कम से कम करते हो, आपका बैकअप प्लान क्या होता है, क्योंकि हमें एक बैकअप प्लान लेकर के चलना होता है, उसको लेकर के भी हमारी एक प्रॉपर स्ट्रेटजी की रिक्वायरमेंट होती है। जो बच्चा एग्जाम की स्ट्रेटजी को ठीक तरीके से समझ के जाता है, अपनी एक स्ट्रेटजी को लेकर के जाता है, वो बच्चा वहाँ पर जाकर के अच्छा स्कोर करने वाला है। जनरली मैं स्टूडेंट्स के साथ भी शेयर करता हूँ कि किसी स्टूडेंट के अगर 82% मार्क्स आ रहे हैं और दूसरे के अगर 98% मार्क्स आ रहे हैं, इसका मतलब कि उनका लर्निंग लेवल एक जैसा है। 82% अगर किसी के मार्क्स आ रहे हैं, it means that उस बच्चे को सब कुछ आता है, मोस्ट ऑफ द कंसेप्ट्स उसके क्लियर हैं। तो वो 16% का गैप कहाँ रह गया? वो गैप रह गया कि उसने एग्जाम में जा करके जिस तरीके से आंसर्स लिखे, जिस तरीके से उसने क्वेश्चन पेपर को डील किया, उस तरीके से दूसरा बच्चा डील नहीं कर पाया। डील क्यों नहीं कर पाया? क्योंकि उसे लगता नहीं था कि इसको लेकर के भी कुछ स्ट्रेटजी की ज़रूरत पड़ेगी। उसे लगता था कि बस मैं अच्छे से तैयारी कर ली है और वहाँ जाकर के दे दनादन मैं लिखाऊंगा और बस हो गया। और जब रिजल्ट आता है तो वो बहुत चक्का रह जाता है। उसे लगता है कि मुझे सारे क्वेश्चंस आते थे, सब कुछ मैंने अच्छे से लिखा है, ये मार्क्स कहाँ डिडक्ट हो गए। तो हम वो सारी चीज़ें यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो जब हम एग्जाम डे की बात करते हैं ना, तो आपको तीन चीज़ों की ज़रूरत होती है। एक तो आपके पास एग्जाम टूल्स होने चाहिए, जैसे आपके pen, pencil, eraser, scale, admit card ये लेकर के जाते हो। दूसरा है आपकी प्रिपरेशन अच्छे से होनी चाहिए। और तीसरा है उस वक्त हमें क्या करना है, उस वक्त क्या करना है, कब, जब आपके पास क्वेश्चन पेपर पहुंचेगा, उस क्वेश्चन पेपर से कैसे डील करना है। पहली चीज़ हमारी ये रहेगी। क्वेश्चन पेपर से जब हमने डील कर लिया तो उसके बाद आएगा हमें आंसर्स कैसे लिखने हैं, किस टाइप से हमें उन चीज़ों को प्रेजेंट करना है। तो वहाँ पर आपका सारा वो गेम होगा जो आपके एग्जाम रिजल्ट्स के गेम को चेंज कर देगा। ओके, तो लेट्स बिगिन। चलिए शुरुआत करते हैं हम आज के इस एपिसोड की, इस वीडियो की। और सबसे पहले हम बात करेंगे आपके क्वेश्चन पेपर को लेकर के जो स्किल्स रहेगी, यानी कि आपकी एनालिटिकल स्किल्स की, यानी हमें क्वेश्चन पेपर को कैसे डील करना है। जब आप एग्जाम सेंटर में पहुंचोगे, आप टाइम से पहले ही पहुंच जाओगे और आपको 15 मिनट्स पहले क्वेश्चन पेपर दे दिया जाएगा।
अब वो जो क्वेश्चन पेपर दे दिया जाएगा वो 15 मिनट्स है, वहाँ से आपका गेम स्टार्ट हो गया, 1 2 3 एंड गो। अब उन 15 मिनट्स को कैसे यूटिलाइज करना है वो भी हमें सोच करके जाना होगा। तो जो 15 मिनट्स है हमें दो टास्क के लिए यूज़ करना है। अब जनरली क्या होगा कि एक बच्चा जिसको क्वेश्चन पेपर मिला वो क्या करेगा, ठीक है, वो क्वेश्चन को देखेगा, अच्छा एमसीक्यूज के ऑप्शन देखिए, ये आता है, ये आता है, सेकंड आता है, थर्ड आता है, फोर्थ आता है, ओके, हो गए 15 मिनट्स। आपको क्या करना है कि आपको एमसीक्यूज के ऊपर नहीं जाना है, आपको सबसे पहले कहाँ पहुँचना है, जो आपके चॉइस बेस्ड क्वेश्चंस हैं, कहाँ मिलेंगे, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस मिलेंगे आपको। क्लियर। उसमें आपके पास टू ऑप्शंस हैं, आपको कोई एक क्वेश्चन करना है, आपको उनको अच्छे से रीड करना है, रीड करने के बाद आपको डिसाइड करना है कि कौन सा क्वेश्चन आपको ठीक से आता है, ज़्यादा बेटर तरीके से आता है। क्लियर, बिल्कुल, यानी कि उसमें अगर डबल पार्ट दिए गए ना तो दोनों पार्ट को देख लेना कि क्या ये भी आता है, ये भी आता है। तो जो क्वेश्चन आपको अच्छे से आता है उसको डिसाइड करना है, कंफर्म होना है और उसके ऊपर एक बड़ा सा सर्कल लगा देना है। क्लियर। अब बड़ा सा सर्कल लगा दिया, एक चीज़ हमारी टेंशन खत्म हो गई कि हम हड़बड़ी नहीं करेंगे। जनरली क्या होता है कि जब हम फाइव मार्कर क्वेश्चन के पास जाते हैं तो उसी वक्त अनाउंसमेंट होती है कि last forty minutes and last fifty minutes are remaining, हम कंफ्यूज हो जाते हैं, हम रॉन्ग क्वेश्चन को चूज़ कर लेते हैं और वहाँ पर रायता फैल जाता है कई बार। ठीक, तो एक तो हमें यहाँ ये करना है, ये काम आपका फाइव मिनट्स में हो जाएगा, फाइव टू सिक्स मिनट्स में। दूसरा, जो आपके पास बाकी टाइम बचा उसमें आप क्या करोगे, आप केस स्टडी को देखोगे। केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस है, केस स्टडी बेस्ड जो क्वेश्चंस है उसमें केस स्टडी को रीड कर लेना। रीड करने से भी मतलब आपका टाइम सेव हो रहा है क्योंकि आप दूसरी बार रीड करोगे थोड़ा सा फास्ट तरीके से रीड कर पाओगे। दूसरी चीज़ की केस स्टडी के बेस पर आपने जब क्वेश्चन देखा तो आपका माइंड सेट भी हो जाएगा कि हाँ इनके आंसर यहाँ पे है। तो क्लियर ना कि यहाँ से भी हम जो टेन मिनट्स है वो एक्चुअली में वहाँ पर हम सेव कर पाएंगे। तो ये दो चीज़ें हमें करनी है। उसके अलावा हमें एमसीक्यूज़ के ऊपर नहीं जाना है, two marker three marker question के ऊपर नहीं जाना है, क्योंकि एमसीक्यूज़ या उनके ऑप्शंस वगैरह हम देखेंगे तो वो तो दोबारा देखने ना जब हमें उनको सॉल्व करना है। क्लियर। तो ये हो जाएगा हमारा कि फर्स्ट फिफ्टीन मिनट्स को हमें कैसे यूटिलाइज करना है। उसके बाद दूसरी चीज़ जो हमें ध्यान रखनी होती है, सबसे इंपॉर्टेंट होता है cbse स्टूडेंट्स के लिए, सबसे इंपॉर्टेंट होता है टेंथ क्लास के स्टूडेंट्स के लिए जो पहली बार बोर्ड एग्जाम दे रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट होता है उन स्टूडेंट्स के लिए जो टेंथ क्लास स्टेट बोर्ड से करके आए हैं, ट्वेल्थ क्लास वो cbse बोर्ड से करें। यहाँ पे जो क्वेश्चन पेपर होता है ना, बड़े अच्छे तरीके से प्रिपेयर किया जाता है। एक बार क्वेश्चन को रीड करो, कई बार समझ में ही नहीं आता कि पूछ क्या रहे हैं। ओके, इवन टीचर भी एक बार अगर उसको रीड करें तो उनको भी दूसरी बार रीड करने की नीड होगी, अच्छा पूछा क्या है। और जो ऑप्शंस दिए होते हैं ना एमसीक्यूज़ के, ऑप्शंस बड़े क्लोज होते हैं, तो आपको वो क्वेश्चंस की लैंग्वेज को समझना है। ऐसे नहीं कि तुरंत ही कि ठीक है फर्स्ट वर्ड देखा और लग गई, बाद में पता चला अच्छा यार मैं तो ये कराया था, पूछा ये था, गड़बड़ हो गई। अब गड़बड़ हो गई तो उससे पहले ही हमें अलर्ट रहना है कि हम अच्छे से समझ लें, श्योर हो जाएं, कंफर्म हो जाएं कि ये क्वेश्चन में ये चीज़ पूछी गई है, हमें उसका आंसर देना है। दूसरी चीज़ हमें क्या ध्यान रखनी है कि क्वेश्चन को रीड किया, अब उसके ऑप्शन एमसीक्यूज में ऑप्शंस आपके फोर होंगे तो फोर को आप पेंसिल लेकर के फर्स्ट का ऑप्शन है, ठीक है, उसको एलिमिनेट करते जाइए कि ये नहीं है, ओके, सेकंड नहीं है, थर्ड लग रहा है ये होगा, फिर भी फोर्थ के ऊपर भी जाना है, फोर्थ को भी आपको देखना है कि क्या कहीं ये तो नहीं कि फोर्थ वाला हो जाए। तो ऐसे सोल्व करना है आपको पूरे तरीके से रीड करने के बाद। दूसरी चीज़ जो आपके टू मार्कर क्वेश्चन है, जो आपके थ्री मार्कर क्वेश्चन है, जो आपके फाइव मार्कर क्वेश्चन है, उसमें से फिफ्टी परसेंट क्वेश्चंस में डबल पार्ट मिलेंगे आपको। जैसे डेफिनेशन ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट पूछ लिया, उसके बाद टू सजेशंस आपसे पूछ लिए, ओके, जैसे कोल्स हैं उसके टाइप्स पूछ लिए, डिस्ट्रीब्यूशन पूछ लिया। तो हमें वो दोनों पार्ट को करना है। जैसे अगर आपका सस्टेनेबल डेवलपमेंट पूछा है तो आपका वन मार्क्स है उसका और टू मार्क्स उसके सजेशन के हो गए। हमने वन मार्क के लिए फोर लाइन्स अगर राइट कर दी तो आपको लगा कि भाई काफ़ी है टू मार्कर के लिए या थ्री मार्कर के लिए काफ़ी है। नहीं, आपको वो टू मार्क्स तो तभी मिलेंगे जब जो पूछा वो आप बताओगे। तो हमें उसी वे से आंसर देना। जो वन मार्कर है तो हमें वन मार्क्स के अकॉर्डिंग उसका आंसर देना है। सेकंड पार्ट अगर टू मार्क्स का है तो उसी के अकॉर्डिंग आंसर देना है। फाइव मार्कर में एक आध क्वेश्चन ऐसा भी होता है उसमें थ्री पार्ट्स दिए होते हैं, तो हमें वो चीज़ें भी ध्यान में रखनी कि ये नहीं कि एक पार्ट हम स्किप कर दें। स्किप कर दें तो जब अब मार्किंग के लिए आपकी आंसर शीट जाएगी ना, तो क्वेश्चन पेपर के साथ साथ उसकी एक मार्किंग स्कीम दी जाती है टीचर को, तो उसको बताया जाता है कि भाई ये वन मार्क्स का है, ये टू मार्क्स का है और ये टू मार्क्स का है, यानी कि ऐसे ये फाइव मार्क्स का बना है। तो आपने इन्हीं के ऊपर फोकस कर दिया, वो टू मार्क्स तो आपके उड़ गए। क्लियर? तो ये हमें ध्यान रखना है कि क्वेश्चंस को हम समझें और अकॉर्डिंगली हमें आंसर देना है। उसके बाद तीसरी चीज़ जो सोशल साइंस में एसएसटी में पर्टिकुलरली इंपॉर्टेंट होती है कि हमें आंसर कैसे देने, पैराग्राफ में दें जैसे हम इंग्लिश में देते हैं, जैसे बाकी सब्जेक्ट में हम दे सकते हैं, या फिर हम पॉइंट्स में दें। तो पहली चीज़ कि एसएस में, सोशल साइंस में आपको आंसर्स पॉइंट्स में ही देने होते हैं। ओके, पहला ऑप्शन पॉइंट्स में दीजिए, दूसरा ऑप्शन भी है पॉइंट्स में दीजिए, यानी कि सेकंड ऑप्शन आपके पास पैराग्राफ है ही नहीं। क्लियर? अब ये कि पॉइंट्स में अगर हम दें तो हमें ये भी देखना कि कितने पॉइंट्स लिखें। अब टू मार्कर जो क्वेश्चन है उसमें कितने पॉइंट्स लिखने, हमें थ्री टू फोर पॉइंट्स लिखने। ओके, थ्री टू फोर पॉइंट्स में आंसर देना, थ्री टू फोर पॉइंट्स, यानी कि टू में नहीं देना। अगर वो पूछ रहे हैं पर्टिकुलरली मेंशन कर रखा है कि give two suggestions, give three suggestions minimum. Okay, उसके बाद थ्री मार्कर जो क्वेश्चन है उसमें फोर टू फाइव पॉइंट्स आपको देने हैं। जो फाइव मार्कर क्वेश्चन की अगर बात करें तो उसमें आप सिक्स टू सेवन पॉइंट्स लिखोगे मिनिमम, सिक्स टू सेवन पॉइंट्स। ये ध्यान रखना है कि आपको जो आंसर देने हैं वो किस में देने हैं, वो आप पॉइंट्स में आंसर दोगे। और पॉइंट्स हमें कितने देने कि टू मार्कर में आप three to four points write करोगे, थ्री मार्कर में four to five points write करोगे और फाइव मार्कर है उसमें सिक्स टू सेवन पॉइंट्स आपको राइट करना है। ठीक, अब इसमें जो पॉइंट्स में राइट करोगे आंसर, उसमें एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो आपको पहले लिखने हैं। जैसे फर्स्ट जो two three four five marker question है उसमें अगर सेवन पॉइंट्स लिख रहे हो तो फर्स्ट जो थ्री फोर पॉइंट्स है ना, वन टू थ्री फोर, उन one two three four points में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो शेयर कर दीजिए वहाँ पर। ऐसे ही जो थ्री मार्कर क्वेश्चन है तो फर्स्ट पॉइंट है वो सबसे सॉलिड वाला होना चाहिए। इसी टाइप से आपको लिखना है, क्योंकि अगर आप इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पहले मेंशन कर देते हो तो कई बार टीचर को लगता है कि बाकी भी ठीक नहीं, ठीक ही लिखे होंगे, तो आगे वाले पॉइंट्स के ऊपर उतना ज़्यादा जोर फोकस नहीं किया जाता, तो अगर हमारे कुछ लूप होल्स है तो भी वो हाइड हो जाते हैं। क्लियर? तो हमें पॉइंट्स में लिखना है और पॉइंट्स कितने लिखने हैं वो क्लियर हो गया होगा, और सबसे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है वो हमें पहले लिखने हैं। उसके बाद एक और चीज़ करनी है हमें, हम जो आंसर्स लिखेंगे उनमें अंडरलाइन करना है कीवर्ड्स को। ये कब करेंगे? हमें अपनी स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग अगर चलेंगे, जैसे हम टाइम मैनेजमेंट को लेकर के चलेंगे तो टेन मिनट्स पहले हमारा एग्जाम ओवर हो जाना चाहिए, हो जाएगा आप प्रॉपर स्ट्रेटजी के साथ अगर जाओगे तो। तो उस वक्त जो टेन मिनट्स हमारे पास होंगे उसमें हम क्या करेंगे, हम एक तो वो देखेंगे कि कुछ छूट तो नहीं गया, और साथ ही साथ पेंसिल से हम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको अंडरलाइन कर देंगे। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हमें लगता है कि बिल्कुल करेक्ट है, ओके, अगर लगे ना कि डाउटफुल है तो उस पॉइंट को अंडरलाइन नहीं करना है, करेक्ट है, मज़ा आ जाएगा। चेक करने वाले को भी लगेगा कि ये बच्चा कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है। आपको मार्क्स की अगर गुंजाइश कहीं लगेगी ना कि फाइव मार्कर में अगर कुछ मार्क्स कम भी लिखा है तो भी टीचर को लगेगा कि नहीं बच्चा डिजर्विंग है, दे देते हैं। ओके, तो ये हमें करना है। उसके बाद सेक्शन को लेकर के भी एक स्ट्रेटजी आपकी होनी चाहिए कि सेक्शन जो हमें दिए होते हैं A B C D F G, कौन सा सेक्शन पहले करें। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स है इसको लेकर के कि चलिए फाइव मार्कर से शुरू कर लेते हैं, चलिए टू मार्कर से शुरू कर लेते हैं, चलिए थ्री मार्कर को लेकर के शुरू कर लेते हैं। तो कौन सा सेक्शन पहले करें? और अलग-अलग टीचर से अगर डिस्कस करोगे ना तो हो सकता है उनके भी आ, मतलब व्यूज़ है वो अलग-अलग हो सकते हैं। तो अब अगर हम टेंथ क्लास की बात करें, सोशल साइंस की बात करें, तो आपको सेक्शन ए के साथ ही पहले शुरू करना चाहिए। किसके साथ? सेक्शन ए के साथ। जो आपका सेक्शन ए है जिसमें आपको एमसीक्यूज दिए गए हैं, क्लियर? जो आपके ट्वेंटी एमसीक्यूज है वही आप पहले करोगे। इसमें क्या करना है कि आप पहले कर लीजिए, ठीक है, और जो जो क्वेश्चन करे उसके ऊपर मार्क करते जाना, और जो नहीं किया आपने उसके ऊपर बड़ा सा एक सर्कल लगा देना, double circle, okay, double circle. तो उसमें आपको बाद में क्वेश्चन पेपर देखो तब भी याद आ जाए कि उसको एक बार स्किप कर सकते हो, आपको लगे कि किंतु परंतु या डाउट है तो ठीक। लेकिन वन मार्कर के साथ जाने से क्या होगा कि एक तो वन मार्कर में ज़्यादातर चांस है कि जो अच्छे बच्चे हैं उनका स्कोर अच्छा रहने वाला है, तो टीचर का माइंड सेट हो जाता है कि बच्चा पढ़ाकू है, क्लियर। दूसरा ये कि वन मार्कर क्वेश्चन आपके टाइमली निपट गए तो फाइव मार्कर के ऊपर थोड़ा सा ज़्यादा आप फोकस कर पाओगे। अब अदरवाइज़ क्या होता है कि अगर हम फाइव मार्कर के साथ जाते हैं पहले, तो हमने फाइव मार्कर को अगर टाइम ज़्यादा दे दिया तो दिक्कत है कि कहीं हमारे two three marker one marker को लेकर के कोई इश्यूज ना आ जाए। फाइव मार्कर क्वेश्चन में एक क्वेश्चन है जो हमारा गड़बड़ हो गया, मान लीजिए मार्क्स डिडक्ट हो गए, तो वहाँ पर भी दिक्कत आ जाती है कि उसको टू और थ्री मार्कर में हमारे मार्क्स है डिडक्ट होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि लगता है कि नहीं बच्चा बिलो एवरेज या एवरेज के आसपास है। और हम थोड़ा सा कंफ्यूज भी रहते हैं कि कितना लिखें, क्योंकि हमें लगता है कि अभी तो सारा पेपर पढ़ा है, ये फर्स्ट फोर ही क्वेश्चन हो रहे हैं, फर्स्ट फोर ही क्वेश्चन हो रहे हैं। तो एटलीस्ट जब हम फाइव मार्कर के पास जाते हैं ना लास्ट में, तो हमें वो आइडिया रह जाता है कि हमारे पास इतना टाइम पेंडिंग है, इतना टाइम हमारे पास रहता है। तो इसलिए हमें सेक्शन ए के साथ शुरुआत करनी है। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जो सेक्शन ए के सारे क्वेश्चन है वो एक साथ ही करने हैं। आप जैसे मैंने बताया कि क्वेश्चन नंबर आपने लिख दिया, ठीक है, आप उसका स्पेस छोड़ दीजिए। अगर आपने एक क्वेश्चन को बीच में एक या दो क्वेश्चन एमसीक्यूज है जो बाद में करना चाहते हो, लेकिन सभी क्वेश्चंस सीक्वेंस के अकॉर्डिंग एक साथ ही कीजिए, अच्छा इंप्रेशन जाता है। ऐसा नहीं कि अगर आप आगे पीछे लिखोगे तो लेकिन कई बार छूट जाता है, गड़बड़ हो जाती है, टीचर को भी इश्यूज रहते हैं जो मार्किंग करने वाले हैं, तो थोड़ा सा उनको भी हम कंफर्ट फील करवाना है हमें। क्लियर। ऐसे बी सेक्शन करें तो बी सेक्शन के भी कोशिश करना कि सारे क्वेश्चन एक साथ हो जाएं, सी के एक साथ हो जाएं, डी के एक साथ हो जाएं, ऐसे हमें कोशिश करना है। तो एक वो सिस्टमेटिक तरीके से चलता है, हम भी कंफ्यूज नहीं होते, हमारा कॉन्फिडेंस भी हाई लेवल पे रहता है, हमें भी पता चलता रहता है हम कहाँ पे ठहरे हैं, कितना टाइम रहता है और क्या कुछ हमारा पेंडिंग रहता है। अदरवाइज हम वहीं पर घूम जाते हैं, हमें खुद को ही नहीं पता होता कि क्या कर लिया, क्या रह गया। तो इसलिए हमें इसी स्ट्रेटजी से चलना है, सीक्वेंस के अकॉर्डिंग ही हमें चलना है। क्लियर। हाँ, टू मार्कर थ्री मार्कर में एक आध क्वेश्चन अगर रह गया तो स्पेस छोड़ दीजिए। हाँ, अगर ऐसा कुछ होता है कि बहुत ज़्यादा ही आपको लग रहा है कि नहीं आ ही नहीं रहा, ठीक है, उसको आप एंड में कर सकते हो, लेकिन वन मार्कर एक साथ करने हैं आपको। क्लियर। तो ये रहेगी आपको सेक्शन के अकॉर्डिंग कि किस सेक्शन के साथ हमें पहले जाना चाहिए। उसके बाद हम बात करेंगे आपके टाइम मैनेजमेंट की, कि आपको कितना टाइम देना है एक क्वेश्चन को या एक सेक्शन को। देखिए, आपके पास नियर अबाउट हम मान के चलें कि वन मार्क्स के लिए, वन मार्क के लिए आपको टू मिनट्स देने हैं, ठीक। तो आपके पास अगर ट्वेंटी हम वन मार्कर की कोशिश बात करें तो ट्वेंटी वन मार्कर यानी कि एमसीक्यूज है वो आपके थर्टी मिनट्स के आसपास, thirty to thirty five minutes आप लीजिएगा, फाइव मिनट्स आप यहाँ पर भी सेव कर सकते हो। ऐसे ही आपका टू मार्कर क्वेश्चन है तो फाइव फोर मिनट्स में करना है, थ्री मार्कर क्वेश्चन है तो उसको सिक्स मिनट्स में करना है, फाइव मार्कर क्वेश्चन है तो उसको टेन मिनट्स आपको देने हैं, यानी इसी के अकॉर्डिंग चलना है। इसके अकॉर्डिंग अगर चलोगे तो आपके पास नियर अबाउट एंड में टेन मिनट्स के आसपास, टेन टू फिफ्टीन मिनट्स है वो बच जाएंगे। वो टेन टू फिफ्टीन मिनट्स है उसमें आप रिवाइज करोगे, रिवीजन करोगे, आपकी आंसर शीट को रिविजिट कर पाओगे कि उसमें कुछ रह तो नहीं गया है, ओके, और उसमें हम अंडरलाइन भी कर पाएंगे। तो हमें वो स्ट्रेटजी इसी के अकॉर्डिंग सेट करनी है कि ठीक है, आप टाइम देखोगे, टाइम, टाइम के अकॉर्डिंग देखना कि ठीक है हमारा कितना हो गया, हमारा ट्वेंटी मार्क्स का हो गया, ट्वेंटी मार्क्स का हो गया, तो इट मीन्स दैट आपका मैक्सिमम फोर्टी मिनट्स लगने चाहिए, ओके। आपका अगर फोर्टी मार्क्स का हुआ है तो इट मीन्स दैट आपके पास एट्टी मिनट्स ही लगने चाहिए, क्लियर। इस टाइप से स्ट्रेटजी को लेकर के चलना है। तो वो आपका जब आप प्री बोर्ड वगैरह दोगे तो उस, वो चीज़ें आपको वहाँ पर भी अप्लाई करके देखना है कि क्या ये चीज़ें ठीक जा रही है, क्लियर।
उसके बाद हम टाइम मैनेजमेंट के बाद बात करेंगे आपकी आंसर शीट प्रेजेंटेशन की, यानी कि इससे पहले हम डिस्कस कर रहे थे जनरल कंसेप्ट्स जो हमारे क्वेश्चन पेपर को लेकर के रहेंगे कि हमें ये चीज़ें सोच करके जानी है। अब हमें आंसर शीट में अपने आंसर्स जो लिखने हैं, राइट करने हैं, तो वो बहुत बड़ा रोल प्ले करेंगे कि हमें कितना स्कोर मिलने वाला है। कई बार ये होता है कि हमने उतना अच्छा तरीके से हमें आंसर नहीं आ रहा था, लेकिन हमारी प्रेजेंटेशन इतनी औसम थी, इतनी अच्छी थी कि हमें मार्क्स है वो अच्छे मिल गए। तो इसमें पहली चीज़ जो हमें याद रखनी है कि जब हम आंसर शीट में अपने आंसर्स को राइट करेंगे तो हमें क्वेश्चन का करेक्ट नंबर मेंशन करना है। क्लियर? क्वेश्चन का करेक्ट नंबर, यानी कि हमने वन टू थ्री फोर करें, बीच में एक स्किप हो गया, वहाँ पे हमने फोर लिख दिया, फिर लगा कि चलो फिफ्थ का आंसर दे दें, स्किप हो गया, वो आंसर हमारा रॉन्ग हो जाएगा। ठीक। दूसरा ये कि इसमें ऐसा भी हमें श्योर करना है कि क्वेश्चन का जो आंसर है, कई बार तो ऐसे आगे पीछे हो जाता है, कई बार ऐसा भी होता है टेंथ क्लास के स्टूडेंट से उन्हें लगता है कि मैं फर्स्ट कर रहा हूँ, सेकंड कर रहा हूँ, टेंथ कर रहा हूँ, चाहे वो मैं कर सेवनटीन्थ रहा हूँ, उसको क्वेश्चन नंबर टेन ही हमने मेंशन कर दिया, हो जाता है ऐसा, प्रेशर में हो जाता है, या फिर किसी ने टोका नहीं इसलिए हो जाता है। तो ये ध्यान रखना है कि क्वेश्चन पेपर में जो क्वेश्चन नंबर है वही क्वेश्चन नंबर हमें मेंशन करना है और स्किप ना हो जाए, इस चीज़ को ध्यान में रखना है, क्योंकि अगर स्किप हो गया तो हो सकता है कि वहाँ पर उस आंसर को चेक ही ना किया जाए, हो सकता है ऐसे। ओके। दूसरा ये कि अगर ऐसा कुछ गड़बड़ हो जाती है तो इंप्रेशन भी आपका ख़राब जाता है, मार्क्स डिडक्ट होने के भी चांसेस रहेंगे। तो पहली चीज़ हमें याद रखनी है। दूसरी चीज़ जो आम तौर पे अमूमन आप में से 50% स्टूडेंट्स करते होंगे कि don't repeat question number on the next page. Next page पे क्वेश्चन नंबर को हमें रिपीट नहीं करना है। क्या करते हैं कि ये हमारी आंसर शीट है, ये हमारा फर्स्ट पेज है, ये हमारा सेकंड पेज है, यहाँ पे क्वेश्चन हमने लिखा, यहाँ पे आ गया क्वेश्चन नंबर ये चल रहा है 21, यहाँ पे उसका आंसर नेक्स्ट पेज पे जा रहा है, यहाँ पे हमने दोबारा लिख दिया क्वेश्चन नंबर 21, यहाँ पे टीचर ने ओके ओके लगा दिया, यहाँ पे ओके किया, वो बात कर रहा था, उसका फोकस नहीं था, टीचर को लगा कि ये आंसर यहीं से स्टार्ट हुआ है, फाइव मार्कर आपका क्वेश्चन है या थ्री मार्कर है, उसको लगा कि यहाँ पे इतना सा है तो यहाँ पे उसने मार्क्स दे दिए कम, आपको हो गया लॉस। तो हमें क्वेश्चन जो यहाँ से आपने लिखा क्वेश्चन नंबर 21, तो यहाँ पर दोबारा से रिपीट नहीं करना है। क्लियर? यहाँ पे आपने नीचे पीटीओ लिख दिया, ठीक है, वो नेक्स्ट पेज पे जा रहा है, तो यहाँ पे दोबारा से क्वेश्चन नंबर 21 मेंशन नहीं करना है, भूल के भी मेंशन नहीं करना है। क्लियर? तो ये आपको ध्यान रखना है। दूसरा ये कि जो एमसीक्यूज के आप आंसर दोगे, एमसीक्यूज के, उसका कंप्लीट आंसर आपको लिखना है। जैसे ए लिख दिया आपने, ओके, बी लिख दिया, ऐसा नहीं करना है। आपको ए भी मेंशन करना है और उसका कंप्लीट जो आंसर है वो भी मेंशन करना है। अगर आपने कंप्लीट आंसर लिख दिया और ए नहीं लिखा तो ये भी आपकी गड़बड़ है, क्योंकि यहाँ पे अगेन देखिए कि टीचर जो मार्किंग करेगा वो आंसर दे करके आपको मार्क्स तो दे देगा, इसी के अकॉर्डिंग मिलने हैं मार्क्स, लेकिन जब उसको मिलेगा कि ठीक से ऑर्डर में नहीं है तो वहाँ पे अगेन उसका जो माइंडसेट है वो ये हो जाएगा कि बच्चा एवरेज है या फिर इस टाइप से, तो आपको फिर वो मार्क्स फाइव मार्कर में जा कर के लॉस हो जाता है, जहाँ पे वो हो सकता है आपको फाइव में से फाइव देना, उसको लगा कि थ्री एंड हाफ हो गया, फोर हो गया, तो वहाँ पर जो एडवांटेज आप ले सकते हो इम्प्रेस करके, वो यहाँ पर आप खो दोगे। तो आपको एम सी क्यूज़ के जो आंसर दोगे उसमें आपको ए बी सी मेंशन करोगे और कंप्लीट आंसर को भी आपको राइट करना है, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा आपको हर जो क्वेश्चन आप लिखोगे, कोई भी क्वेश्चन लिखोगे तो उसके बीच में इन बिटवीन आपको टू ब्लैंक लाइंस, यानी कि आपने सेकंड क्वेश्चन कर लिया, यहाँ पे एक क्वेश्चन की एक लाइन छोड़ दी, यहाँ से आपने आंसर मेंशन किया, आंसर आपका आ गया, उसके बाद दो ब्लैंक लाइन आपके आंसर के बाद आपको छोड़नी है। क्लियर, दो ब्लैंक लाइन। अब जो एमसीक्यूज करोगे तो वहाँ पे आप एक लाइन छोड़ सकते हो, लेकिन मिनिमम वन लाइन तो वहाँ पर भी आपको ब्लैंक छोड़नी है। और जो आपके टू मार्कर है, थ्री मार्कर है, फाइव मार्कर है, तो वहाँ पे मिनिमम टू लाइन से आपको ब्लैंक छोड़नी है। तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। इसके साथ साथ आपको क्या करना है कि जो लास्ट, जो आपके टू और थ्री मार्कर क्वेश्चन है, एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है ये आपके लिए कि जो टू और थ्री मार्कर क्वेश्चन है उनको टू पेजेस पे राइट ही नहीं करना। जैसे हमने अभी बात की थी कि आपने यहाँ से एक क्वेश्चन लिखा, आपका टू मार्कर क्वेश्चन है, भाई दो लाइनें यहाँ लिख दी, एक लाइन यहाँ लिख दी, थ्री मार्कर क्वेश्चन है, थ्री लाइन्स यहाँ लिख दी, एक लाइन यहाँ लिख दी, ऐसा करना नहीं है हमें। ओके, अगर आपको लगे ना कि यहाँ पे थ्री लाइन्स ही रहती है, आंसर नहीं आएगा, तो फिर इसका क्या किया जाए, इस पेज का हम क्या करें, तो यहाँ पे आपको बड़ा सा पीटीओ लिख देना है। क्या लिख देना है, पीटीओ, बड़ा सा, प्लीज़ टर्न ओवर, कृपया पेज पलटिए, और यहीं से आप स्टार्ट कीजिए। तो आपको जो टू और थ्री मार्कर क्वेश्चन है उनको आपको दो पेजेस पे नहीं लिखना है, यानी कि अगर आपको लगता है कि नीचे स्पेस कम है तो आप नेक्स्ट पेज पे ही मूव कर जाओगे। क्लियर, ये आपको ध्यान रखना, पीटीओ लिख दीजिएगा वहां पर। ऐसे ही जो आपका फाइव मार्कर क्वेश्चन है उसको कोशिश कीजिएगा कि आप फ्रेश पेज से ही स्टार्ट करो अगर वहां पर स्पेस कम है, यानी कि अगर जैसे वो सेम कंडीशन अप्लाई हो गई कि अगर थ्री फोर लाइन्स वहाँ रहती है तो आप उन थ्री फोर लाइन से स्टार्ट नहीं करोगे, फाइव मार्कर क्वेश्चन को आप नेक्स्ट पेज से स्टार्ट करोगे, आपको वहाँ पर पीटीओ लिख देना है। क्लियर, नेक्स्ट पेज से जाइए, क्योंकि कई बार ये होता है कि आपने वहाँ से स्टार्ट किया, चार लाइनें वहाँ रह गई, कुछ नेक्स्ट पेज पे चली गई, अगले पेज पे दो लाइनें आ गई और उसमें जा कर के आपको फाइव मार्कर फाइव मार्कर जैसा दिख नहीं रहा है, वहाँ पे फाइव की बजाय आपको फोर मार्क्स मिल गए, और ऐसे अगर फोर मार्क्स मिले तो आपको टू थ्री मार्क्स का लॉस हो गया। तो ये भी हमें ध्यान रखना है कि हमें जो फाइव मार्कर क्वेश्चन है ट्राई करना है कि हम नेक्स्ट पेज पे ही स्टार्ट करें, फ्रेश पेज के ऊपर, अगर स्पेस वहाँ पे कम है। जो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस हैं वहाँ पे हमें हेडिंग्स को यूज़ करना है। ओके, हेडिंग ईजिली आप जब अगर पॉइंट्स लिख रहे हो तो हेडिंग्स आपको पता है, हेडिंग लिखोगे तो उसमें क्या बेनिफिट होंगे। यहाँ पे आपने लिख दिया जैसे फर्स्ट पॉइंट लिख दिया, आप किसी भी चीज़ के बारे में, एग्रीकल्चर के बारे में लिख रहे हो, आप किसी क्रॉप के बारे में लिख रहे हो, तो क्रॉप के बारे में आपने लिख दिया यहाँ पे सॉइल कि कैसी सॉइल चाहिए, उसको आपने अंडरलाइन किया, फिर यहाँ से नेक्स्ट लाइन से आपने स्टार्ट किया। तो इससे क्या एडवांटेज होगा कि जो सॉइल एक वर्ड लिखा आपने उठाए तो इसी लाइन में से, इससे आपकी एक लाइन एक्स्ट्रा बन गया। आप सिक्स पॉइंट्स लिख रहे हो तो सिक्स लाइन एक्स्ट्रा हो गई। दूसरा, जब आप हेडिंग लिखोगे तो एक लाइन बीच में सेकंड पॉइंट स्टार्ट करने से पहले आप ब्लैंक छोड़ोगे, यानी कि आपके जो सिक्स सेवन पॉइंट्स आप लिखने वाले थे, सेवन पॉइंट से हेडिंग से कितने हो गए, सेवन हेडिंग्स हो गई, फोर्टीन लाइन्स हो गई, और एक एक लाइन आप बीच में ब्लैंक छोड़ने वाले हो तो वो ट्वेंटी वन लाइन हो गई। यानी कि है आपका कंटेंट उतना ही है, लेकिन उसकी प्रेजेंटेशन के कारण वो क्वेश्चन इतना लेंथी हो गया कि आपको मार्क्स डिडक्ट होने के चांसेस ख़त्म हो जाते हैं। ओके, तो फाइव मार्कर में हमें हेडिंग ही लिखनी है और हेडिंग को अंडरलाइन करोगे, अंडरलाइन सिंगल अंडरलाइन उसी सेम पेन से कर दोगे और नेक्स्ट लाइन से हमें आंसर यहाँ से स्टार्ट करना है और उसके बाद बीच में हम एक ब्लैंक लाइन छोड़ देंगे। तो इस टाइप से आपको चीज़ें लेकर के चलनी है ताकि फाइव मार्कर में आपका कंटेंट या आपके पास अगर आंसर ज़्यादा लेंथी नहीं है, डिटेल में नहीं है, तो भी चांसेस रहेंगे कि आपको मार्क्स है वो पूरे मिल पाएँ। इसके साथ साथ जो हम फाइव मार्कर या थ्री मार्कर में पॉइंट्स लिखेंगे तो आपको साइन यूज़ करो तो वो बेटर रहेगा नंबर की बजाय। जैसे आप उसमें इस टाइप से यूज़ कर सकते हो, आप इस टाइप से आपने यूज़ कर लिया, आपने इस टाइप से यूज़ कर लिया, आपने ए बी सी डी कुछ यूज़ कर लिया, वो अगर यूज़ करते हो तो ज़्यादा बेटर रहता है। क्योंकि कई बार माइंड सेट ये होता है कि अच्छा फाइव मार्कर क्वेश्चन है और कोई टीचर है वो ये एक्सपेक्ट करके बैठा है कि अच्छा जी फाइव मार्कर में तो एट पॉइंट्स होने चाहिए मिनिमम, बस माइंड सेट करके बैठा है टीचर। आपने सिक्स लिखे, बड़े अच्छे से लिखे, लेकिन उसे लग रहा है कि नहीं एक पॉइंट तो ज़्यादा होना चाहिए था, क्योंकि आपसे पहले जो दो या तीन आंसर शीट चेक हुई थी उसमें उन्होंने ऐसे लिखा था। अब आपको लॉस हो गया उन टू थ्री स्टूडेंट्स के कारण या फिर उस टीचर के माइंडसेट के कारण। तो इससे बेटर ये कि हम A B C D use करें, ए बी सी डी इस टाइप से यूज़ करें तो उसमें कई बार वो काउंटिंग ऐसा होता है ना, एकदम से हम पुल एंड पुश में कंफ्यूज हो जाते हैं। तो A B C D F है तो ई फिफ्थ है या एफ सिक्स्थ है वो ध्यान में नहीं रहता। तो हम इस टाइप से चीज़ें यूज़ कर सकते हैं ताकि वो हम काउंटिंग या हम शो ना कर पाएँ जहाँ पर हमें लगे कि हमारे पॉइंट्स कम बन रहे हैं, तो वहाँ पर पर्टिकुलरली आपको ये स्ट्रेटजी अपनानी है। उसके बाद आपको जब भी क्वेश्चन आपका ओवर हो जाए उसके नीचे एक पेंसिल से लाइन, लाइन है वो ड्रॉ कर देनी। जैसे यहाँ से ये आपके आंसर शीट है, इसमें आपका एक क्वेश्चन यहाँ पे एंड हो गया, तो यहाँ पे आप पेंसिल से एक लाइन ड्रॉ कर सकते हो, अच्छा लगेगा, इंप्रेशन अच्छा जाएगा। सेकंड क्वेश्चन ओवर हो गया, उसके बाद एक लाइन ड्रॉ कर दीजिए पेंसिल से। तो ऐसा अगर करते हो तो वो भी एक स्ट्रेटजिक पार्ट रहेगा कि आप इम्प्रेस कर पाओ जो चेकर रहेगा उसको।
आपको फ्लो डायग्राम या फ्लो चार्ट या डायग्राम है, माइंड मैप है, वो भी आप यूज़ कर सकते हो अच्छे स्कोर के लिए। कहाँ कहाँ यूज़ करना है ये मैं आपको बता देता हूँ कि आपको जो फर्स्ट थ्री मार्कर क्वेश्चन होगा, पहला जो थ्री मार्कर क्वेश्चन होगा, एक तो उसमें यूज़ करना है, और फाइव मार्कर क्वेश्चन में आप दो ऐसे, एक तो कई बार ऐसा क्वेश्चन मिल जाता है हमें कि वो फाइव मार्कर में दिया गया लेकिन एग्जैक्टली वो फाइव मार्कर बन ही नहीं रहा, हमारे पास उतना कंटेंट ही नहीं है। ओके, तो ऐसे क्वेश्चन में क्या करेंगे हम, वहाँ पर फ्लो डायग्राम या फिर फ्लो चार्ट है वो हम यूज़ कर सकते हैं। जैसे अब अगर पूछा गया है उसमें कोल पूछा गया है, कोल का डिस्ट्रीब्यूशन पूछा गया है, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन थ्री मार्कर में पूछा गया तो हम वहाँ पे कोल लिख दिया और कोल के टाइप्स लिख दिए, ठीक, कोल के टाइप्स हमने कर दिए। अब एक तो चार पांच लाइनें हमने कवर कर ली है पेंसिल से बनाओगे, और एक ये कि हमें वो चांसेस जो हमें लग रहा था कि हमारे पास इतनी डिटेल नहीं है वो कवर अप हो गया। ऐसे ही फाइव मार्कर में आप कहीं पे फ्लो डायग्राम में, यानी कि जनरल सी जो चीज़ें आपको पता है, उसके टाइप्स पता है, या आपने जो पॉइंट्स लिखे हैं, पॉइंट्स लिखे ना, तो वो पॉइंट्स ही आप लिखते हो वहाँ पर। आपने वहाँ पे बना दिया कि जैसे अभी हम बात कर रहे थे कि required conditions for the crop of wheat लगा लीजिए, तो वीट के लिए तो आप यहाँ पे मोटे तौर पे लिख सकते हो, जैसे आपने यहाँ पे सोयल लिखा, सोयल लिखा तो उसके आगे आपने ऐसे कर दिया और सोयल के आगे आपने यहाँ पे लिख दिया एलुअल सोयल, यहाँ पे टेम्परेचर लिख दिया। तो ऐसे करके आप ये पॉइंट्स के थ्रू आप एक अगर फ्लो चार्ट या फ्लो डायग्राम बना देते हो तो वहाँ पर भी आपके चांसेस थोड़े से और ज़्यादा हो जाते हैं, क्योंकि ऐसे कौन बच्चे करेंगे। एक टीचर है जो आंसर शीट चेक कर रहा है तो उसमें वो 300 के आसपास आंसर शीट उसे मिलेगी जो 10 डेज़ या 15 डेज़ के बीच में, तो उसको जो आंसर शीट मिलेगी तो उसमें एक या दो बच्चे ऐसे होंगे जो इस टाइप से डायग्राम वगैरह यूज़ करेंगे, इम्प्रेस तो होगा, ठीक। तो ये कर सकते हो, और पर्टिकुलरली उस क्वेश्चन में तो ज़रूर करना है जहाँ पे लगे कि भाई लिखने के लिए मुझे कुछ नहीं पता, ज़्यादा नहीं पता है, तो ये हमारा बैकअप स्ट्रेटजी रहेगी कि हम इस टाइप से कुछ चीज़ें करें ताकि हमें वन मार्क्स हैं या वन मार्क है या फिर टू मार्क्स हैं वो हमें एक्स्ट्रा मिल पाए जो हमारे जा सकते थे। करेक्शंस को टेकल भी ठीक से करना आपको। करेक्शंस को लेकर के, करेक्शंस को क्या लेकर के है कि कई बार हमने क्वेश्चन लिखा और वो रॉन्ग हो गया, ठीक है, हम लगते हैं ऐसे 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 ऐसे, ऐसा नहीं करना है। अगर कोई आपको लगता है कि क्वेश्चन रॉन्ग हो गया है, टोटली रॉन्ग हो गया है, तो आप लिखिए आंसर उसकी जगह और उस क्वेश्चन के ऊपर आप ओवर अटेम्प्ट लिख सकते हो। क्या लिखोगे? ओवर अटेम्प्ट, सिंपल, बड़ा सा ओवर अटेम्प्ट लिख दिया, दैट इज इनफ. अगर आपको क्रॉस करना है किसी क्वेश्चन को तो आप इतना कर दोगे एक ही बार, दैट्स इनफ, काफ़ी रहेगा। इसके अलावा अगर कोई वर्ड है वो मिस्टेक हो गई है तो उसमें आपने ये वर्ड जैसे केयरफुली है इसको क्रॉस करना है तो एक लाइन लगा दीजिए, दैट इज़ इनफ. आपको ये नहीं कि उसको ऐसे ऐसे करके आप करोगे तो उसमें पूरे पेज के ऊपर वही चीज़ दिखाई देती है। तो हमें करेक्शंस है उनको टैकल भी ध्यान से करना है कि हमें ओवर अटैम्प्ट को यूज़ कर सकते हो, सिंगल क्रॉस लगा सकते हो, आ, किसी वर्ड को क्रॉस करने के लिए सिंगल लाइन लगाई जा सकती है, लेकिन ऐसा नहीं कि हम वहाँ पर पूरा का पूरा उसको ब्लैक ही कर दें, ये नहीं करना हमें। इसके साथ साथ हमें ये भी ध्यान रखना है कि इन बिटवीन आपको अपना पेन चेंज नहीं करना आंसर शीट के बीच में। कई बार स्टूडेंट्स करते हैं, पहले कोई और उठा लिया, दूसरी बार कोई और उठा लिया। हैंड राइटिंग हमें ख़राब नहीं करनी अपनी, कि जैसी भी हैंड राइटिंग है उसी के साथ चलना। दूसरा ये कि हम इन बिटवीन अगर पेन चेंज करते हैं, नया पेन अगर हम लेते हैं तो उसमें थ्री फोर मिनट्स का डिफरेंस आ जाता है कहीं ना कहीं, क्योंकि उस वो स्मूथ नहीं चलता है। तो हमें थ्रू आउट द जो आंसर शीट हम लिख रहे हैं तो उसमें उसी सिंगल पेन का ही हमें यूज़ करना है। तो हमें ऐसा नहीं कि बार बार चेंज करते रहें, तो वो कई बच्चों को लगता है कहीं पे ये पेन यूज़ कर लिया, उसके बाद ये पेन यूज़ कर लिया, तो वो चीज़ें नहीं करनी है, बच्चों जैसी हरकतें नहीं करनी है। हो बच्चों, लेकिन करनी नहीं है हमें ऐसी हरकतें। Don't leave any question unattempted, हमें किसी भी क्वेश्चन को छोड़ के नहीं आना है। कोई क्वेश्चन नहीं आता है, हो सकता है नहीं आता है, वो है आपके एनसीईआरटी में से, है आपके चैप्टर में से, उस चैप्टर से रिलेटेड जो कुछ भी आपको पता है, कुछ भी पता है, वो लिखाना। आपका टू मार्कर क्वेश्चन कुछ भी नहीं पता, आपको एक वर्ड समझ में आया, उससे रिलेटेड कुछ भी लिख के आना, आपको 0.5 मार्क्स तो मिल ही जाएंगे, आधा नंबर तो आपको मिल ही जाएगा, क्योंकि मार्क्स हैं वो उसी के अकॉर्डिंग अगर आपने कुछ लिखा है और वो थोड़ा बहुत भी रिलेवेंट है तो उसमें ज़ीरो नहीं दिया जा सकता। यानी कि जो चेकर होते हैं तो उनके पास ये भी इंस्ट्रक्शंस होते हैं कि if anybody has written something you can't give zero, थोड़ा सा भी रिलेवेंट है तो हम ज़ीरो नहीं देते हैं। तो ये ध्यान रखना है कि आपको कोई भी क्वेश्चन है वो अनअटेम्प्टेड छोड़ के नहीं आना। फाइव मार्कर क्वेश्चन है तो कोशिश करो कि उसको जितना लंबा खींच सकते हो, जो भी आपको रिलेटेड इन्फॉर्मेशन पता, आपको पता है कि एग्जैक्टली कुछ और पूछा है, कोई बात नहीं, लिख के आ जाइए, खाली छोड़ने से वो चीज़ें बेटर रहेगी। तो ये हमें ध्यान रखना है जब हम अपने आंसर्स को वहाँ पर राइट करेंगे। अब बात आती है आपके मैप वर्क स्ट्रेटजी की, यानी मैप वर्क है वो भी हमारी एसएसटी का, सोशल साइंस का एक इंपॉर्टेंट पार्ट रहेगा। मैप वर्क को लेकर के हमें क्या तैयारी करनी है, एक तो ये कि मैप वर्क के लिए पहले से तैयारी करनी होगी। मैप वर्क हमारा लगभग थ्री फोर मिनट्स की ये एक्टिविटी होती है, थ्री फोर मिनट का टास्क होता है, और ये मार्क्स बड़े कंफर्म वाले होते हैं, मतलब जिनको जनरली ये बोलते हैं कि भाई फ्री के मार्क्स हैं, फ्री के मार्क्स ही होते हैं एग्जैक्टली। अगर आप ठीक से प्रिपेयर करके जाते हो, आपको जो सिलेबस दिया गया है सिलेबस के अकॉर्डिंग लेकर के बैठिए। हिस्ट्री में से हमारे टोटल एट पॉइंट्स दिए गए, उन्हीं में से टू पॉइंट्स आने, मतलब आपके दस मिनट का टास्क है। ऐसे ही आपका जो जियो में है तो इतने सारे पॉइंट्स नहीं है, बहुत कम पॉइंट्स दिए गए। प्रैक्टिस करनी है आपको, उनको लर्न नहीं करना। डोंट लर्न, डू प्रैक्टिस. क्योंकि अगर हम लर्न करते हैं, वहाँ मैप मिलता है ना हमें, हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि अच्छा नागपुर यहाँ भी है, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी, कहाँ पे लगाए हम नागपुर।
तो वो प्रैक्टिस करके जाना, यानी कि आपकी मैपवर्क है उसकी थ्राइस प्रैक्टिस हो जानी चाहिए, तो वहाँ जा कर के आप ठीक तरीके से उनको लोकेट कर पाओ। और उसको जब आप लोकेट करोगे ना तो उसके लिए आपको इस टाइप से ट्रायंगल का यूज़ करो तो बेटर है, क्योंकि थोड़ा बहुत पॉइंट है इधर हो गया उधर हो गया तो बेटर ये है कि नहीं हम ट्रायंगल ही वहाँ पे यूज़ करेंगे तो कहीं तो कोना टच होगा ना, उतने में हमें मार्क्स मिल जाएगा। और वहाँ पे आंसर कैसे देने आपको, जैसे आपसे ए पॉइंट पूछा गया तो उसके आगे आप ए भी लिखिए और उसके बाद उसका आंसर क्या वो पूरा लिखिए। ये नहीं कि यहाँ पे ए लिख दो, ये नहीं कि ए नहीं लिखो आप यहाँ पे ए की बजाय आपने आंसर लिख दिया, तो वो प्रॉपर तरीके से आपका आंसर होना चाहिए। जैसे आपका थर्टी सेवन ए का ये आंसर है, थर्टी सेवन ए का है तो थर्टी सेवन ए लिखिए, थर्टी सेवन बी है थर्टी सेवन बी का लिखिए, तो वो क्लियर आपका होना चाहिए। दूसरा ये कि कई सारे स्टूडेंट्स ऐसा करते हैं कि ठीक है मैप वर्क में दिया है और उसका आंसर लिख करके आ गए। आंसर देने के कोई भी मार्क्स नहीं होते मैप वर्क में, क्योंकि वो मैप वर्क स्किल्स है आपकी। तो आंसर अगर आप अपनी Answer Sheet पे लिख के आ रहे हो तो उसके मार्क्स नहीं मिलने वाले। मार्क्स कब मिलेंगे? जब आप उनको मैप के ऊपर लोकेट करने वाले हो, उनको लेबल करने वाले हो। तीसरी चीज़ कि मैप्स के रिगार्डिंग जो टेंथ क्लास के स्टूडेंट्स हैं वो कंफ्यूज रहते हैं, ट्वेल्थ वाले भी कई बार इस टाइप की मिस्टेक कर देते हैं। वो मिस्टेक क्या करते हैं कि आपके जो टेंथ क्लास का सोशल साइंस का रहेगा उसमें क्या रहता है कि आपको थर्टी सेवन ए और बी दिए होते हैं, साथ ही साथ एक और चीज़ दी होती है, वो क्वेश्चन दोबारा रिपीट होते हैं। थर्टी सेवन जो क्वेश्चन नंबर है वो रिपीट होता है। अब उसको प्री बोर्ड में हो सकता आपने वो मिस्टेक की हो या फिर ध्यान रहा हो, उसमें हमने जो क्वेश्चन दोबारा दिए गए उसमें सिर्फ क्वेश्चन दिए गए हैं, आंसर देने हैं। वो किसके लिए होते हैं? वो ब्लाइंड कैंडिडेट्स के लिए होते हैं जो देख नहीं सकते, दृष्टिबाधितों के लिए होता है। तो ये बड़ी आंखें खोल करके आपको देखना है कि ये जो पहले दिया गया थर्टी सेवन ए और बी यही आपके लिए है, वो जो नेक्स्ट दिया गया है वो फॉर ब्लाइंड कैंडिडेट्स ओनली, उनको सॉल्व करके मत आ जाना, ठीक। वो ध्यान रखना है, बहुत अच्छे तरीके से ध्यान रखना है, कहीं गड़बड़ हो जाए कि भाई आता तो था, कंफ्यूज हो गए वहाँ जा करके, तो वो कन्फ्यूज़न है वो यहीं से क्लियर कर लेना आप। एक मैप को अच्छे से अपनी आंसर शीट में अटैच करना है, बाहर वो विजिबल नहीं होना चाहिए, श्योर कर लेना है कि वो आंसर शीट से बाहर ना निकले। ओके, तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अगर आप, आप इन चीज़ों को, इन टिप्स को अगर फॉलो करोगे तो हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि आपका स्कोर बहुत अच्छा रहेगा और आपका एक बैकअप स्ट्रेटजी भी आपके पास रहेगी और आपके जो मार्क्स डिडक्ट होने के चांसेस हैं वो चांसेस मिनिमम रहेंगे। ओके, इसके साथ साथ और भी बहुत सारी वीडियोस मैं आपके लिए लेकर के आने वाला हूँ। एक वीडियो आपको आ, कल मिलने वाली है कि मैं एसएसटी के रिवीजन शेड्यूल को आपके साथ शेयर करने वाला हूँ कि 17 डेज़ में या फिर 34 आवर्स में आप सोशल साइंस के कंप्लीट सिलेबस को कैसे रिवाइज कर सकते हो without disturbing the schedule of other subject, यानी कि बाकी सब्जेक्ट की रिवीजन चलती रहे और हमें 17 डेज में अपना सिलेबस अच्छे से करना है तो हम कैसे करेंगे। तो वो एक प्रॉपर प्लानिंग रहेगी कि हमें कब किस दिन क्या करना है, किस टाइम पढ़ना है, पर डे कितना टाइम लगाना है, कितने सेशन लगाने, वो सारी चीज़ें आपके लिए रहेगी। और वो जो वीडियो रहेगा वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। उसमें हम स्ट्रेटजी में एक तो हमारी बोर्ड एग्जाम से पहले का रिवीजन कैसा रहे उसके लिए डिस्कस करेंगे, और उसी के ऊपर डिपेंड करेगा कि अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा रहता, आपको लगता है कि हाँ स्ट्रेटजी बहुत हेल्पफुल है, तो हम इन बिटवीन जो आपका ब्रेक रहेगा बोर्ड एग्जाम्स के बीच में, तो उसमें हमें रिवाइज़ कैसे करना है, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.